Hello everyone, welcome to Dhruv D education channel. और कल हमने जितने भी आर्टिकल्स थे और कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट्स थे और सोर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशंस थे, सबसे रिलेटेड क्वेश्चंस डिस्कशन कर लिए थे। और आज ये मैंने एक छोटी सी क्लास बनाई है जिसमें एक लिस्ट दी गई है आर्टिकल्स की, सारे आर्टिकल्स की लिस्ट है इसके अंदर और पार्ट्स की भी लिस्ट है, जिसका जिस और इसके अंदर ना सब इन सब का रिवीजन एक साथ ही हो जाएगा, Quick Revision हो जाएगा एक बार और, क्योंकि कल तो क्वेश्चन फॉर्मेट में पढ़ा था और आज हम इनका एक लिस्टिंग के रूप में Quick Revision कर लेंगे, ठीक है, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगी। चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आर्टिकल्स देखते हैं। फर्स्ट आर्टिकल है, किससे रिलेटेड है ये? Name and territory of the union, ठीक है, किससे रिलेटेड है? Name and territory of the union, union के नेम से और उसकी टेरिटरी से रिलेटेड है। और इसमें कहा गया है क्या कि भारत जो है राज्यों का संघ होगा, ये हमारे आर्टिकल वन में ही मेंशन किया गया है। आर्टिकल टू रिलेटेड है एडमिशन और इस्टेब्लिशमेंट ऑफ न्यू स्टेट्स, नए जो न्यू स्टेट है उसकी स्थापना से रिलेटेड है ये और नए राज्य के प्रवेश से रिलेटेड है article two. Article three formation of new states, new state का फॉर्मेशन हो सकता है and alteration of areas, boundaries और नेम्स ऑफ एग्जिस्टिंग स्टेट्स, और हम किसी भी स्टेट के एरिया में और उसकी बाउंड्री में भी परिवर्तन कर सकते हैं और जो एग्जिस्टिंग स्टेट है, जो पहले से ही बना हुआ स्टेट है, उसके नेम को भी हम चेंज कर सकते हैं। तो ये सब किस में है? आर्टिकल थ्री के अंदर है, ठीक है। आर्टिकल फिफ्थ रिलेटेड है सिटीजनशिप से रिलेटेड है, ठीक है। सिटीजनशिप किस में है? आर्टिकल फिफ्थ में है। आर्टिकल फोर्टीन रिलेटेड है इक्वालिटी बिफोर लॉ, लॉ के सामने सब इक्वल हैं। Article fifteen prohibition of discrimination on ground of religion, race, caste, sex और place of birth. Article fifteen बता कहता है ये मतलब बैन करता है कि किसी के साथ भी रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और उसके प्लेस ऑफ बर्थ, इसके आधार पे किसी के साथ भी कोई भेदभाव नहीं कर सकते हो। तो ये किस में कहा गया है? आर्टिकल फिफ्टीन में। आर्टिकल सिक्सटीन रिलेटेड है equality of opportunity in matters of public employment, ये पब्लिक एम्प्लॉयमेंट के मैटर्स में सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है, आर्टिकल सिक्सटीन। सेवनटीन रिलेटेड है एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, अस्पृश्यता के एबोलिशन से रिलेटेड है। और article eighteen abolition of titles, titles का एबोलिशन आर्टिकल एटीन के अंदर है। राजा महाराजाओं जैसी अब कोई उपाधि नहीं ले सकता है। आर्टिकल नाइनटीन रिलेटेड है protection of certain rights regarding freedom of speech. Freedom of speech किस आर्टिकल में है? आर्टिकल नाइनटीन में। Protection in respect of conviction for offences, तो ये किसके अंदर कहा गया है? आर्टिकल ट्वेंटी के अंदर कहा गया है।
और आर्टिकल ट्वेंटी वन ये किससे रिलेटेड है? तो ये है protection of life and personal liberty. ये पर्सनल लिबर्टी मतलब सबको निजता का अधिकार है और सबकी सबकी मतलब सबको अपने जीवन का अधिकार है। ये किसके अंदर कहा गया है? आर्टिकल ट्वेंटी वन में। सारे आर्टिकल इम्पोर्टेंट हैं और इसलिए सारे के सारे ना आपको ध्यान रखने हैं। चलिए नेक्स्ट है आर्टिकल ट्वेंटी वन ए, ये किससे रिलेटेड है? Right to elementary education. Elementary education से रिलेटेड है आर्टिकल ट्वेंटी वन ए। और इसमें जो छः से चौदह साल तक के बच्चे हैं उनको निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देने का प्रावधान है, ठीक है। आर्टिकल ट्वेंटी टू रिलेटेड है protection against arrest and detention in certain cases. कुछ केसेस में ये अरेस्ट से और डिटेंशन के अगेंस्ट प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराता है, ठीक है। तो ये किसमें है? आर्टिकल ट्वेंटी टू। इसमें ये नहीं है कि व्यक्ति को तुम मनमाने तरीके से अरेस्ट कर लोगे, तो कुछ केस में उसको प्रोटेक्शन देता है। Article twenty three prohibition of traffic in human being and forced labour. ये ट्वेंटी थ्री आर्टिकल जो है ये एक तो तुम ये फोर्सड लेबर पे रोक लगाता है, मतलब किसी से तुम ज़बरदस्ती काम नहीं करा सकते हो और एक तुम ह्यूमन को बेच ही नहीं सकते हो, ठीक है, उसके व्यापार पे रोक लगाता है। Article twenty four prohibition of employment of children in factories. Factories में बच्चों की नौकरी करने पे रोक लगाता है, ठीक है। कारखाने हुए, कंपनी हुई कुछ, और उनमें ऐसा हजारडस काम कराया जा रहा है तो उस पर क्या लगाता है, बच्चे वहाँ काम नहीं कर सकते हैं, ठीक है, उस पर ये रोक लगाता है article twenty four. Article twenty five related है फ्रीडम ऑफ रिलीजन से रिलेटेड है, सबको अपने इच्छा अनुसार रिलीजन मानने का अधिकार है। Freedom of conscience and free profession practice and propagation of religion. किसी भी रिलीजन की तुम प्रैक्टिस कर सकते हो, प्रोपागेशन कर सकते हो, तो किसमें आर्टिकल ट्वेंटी फाइव के अंदर है। Article twenty six freedom to manage religious affair. Religious affair को मैनेज करने की फ्रीडम देता है आर्टिकल ट्वेंटी सिक्स। आर्टिकल ट्वेंटी सेवन मतलब ट्वेंटी फाइव में तो ये था कि तुम किसी भी धर्म को मान सकते हो, उसका प्रचार भी कर सकते हो, है ना। और और ट्वेंटी सिक्स क्या करता है, ये रिलीजियस अफेयर्स के मैनेज को मैनेज की फ्रीडम देता है ये। और twenty seven freedom as to payment of taxes for promotion of any particular region. ये इससे फ्रीडम प्रोवाइड करता है कि तुम मतलब किसी भी कोई अगर रिलीजन से रिलेटेड कोई काम हो रहा है तो उसमें मतलब इसमें यह है कि राज्य किसी भी व्यक्ति को ऐसे जो टैक्स हैं देने के लिए फोर्स नहीं कर सकता है जिसकी आय किसी विशेष धर्म और धार्मिक संप्रदाय की उन्नति के लिए निश्चित कर दी गई हो। ठीक है, तो क्या कर रहा है? Freedom as a payment of tax for promotion of any particular region. किसी भी पार्टिकुलर रीजन के प्रमोशन के लिए टैक्स से फ्री करता है ये आर्टिकल 27, बाध्य नहीं है। Article 28 freedom as to attendance at religious instruction और religious worship in certain educational institution. तुम किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में रिलीजन से रिलेटेड एजुकेशन नहीं दे सकते हो। 21 protection of interest of minorities, ये माइनॉरिटीज़ के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करता है article 29। Article 30 right of minorities to establish and administer educational institute. तो ये क्या करता है? ये माइनॉरिटीज़ को राइट देता है क्या एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स के एडमिनिस्ट्रे एडमिनिस्टर कर सकते हैं माइनॉरिटीज और उसको इस्टेब्लिश कर सकती है। तो ये किसमें? आर्टिकल 30 में है। मतलब जो हमारे यहाँ माइनॉरिटीज़ जो क्लास हैं वे अपने यहाँ जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है उनको उनकी स्थापना भी कर सकती है और उसका प्रशासन कर सकती है। Article 32 remedies for enforcement of fundamental right including writs. Article 32 में रिट्स प्रोवाइड की गई हैं और क्या दिया गया है ये इसको बोलते हैं संवैधानिक उपचारों का अधिकार भी बोलते हैं इसको। तो ये हमारा किस में दिया गया है? आर्टिकल 32 में। Article 38 state to secure a social order for the promotion of welfare of the people. और स्टेट सोशल ऑर्डर इशू भी कर सकता है किसके? लोगों के भला वेलफेयर के प्रमोशन के लिए। इसमें क्या करता है ये? लॉ बनाता है स्टेट इससे related. Article 39 certain peoples of policy to be followed by the state. Article 39 equal justice and free legal aid, सबको इक्वल जस्टिस प्रोवाइड करता है और फ्री लीगल एड भी देता है। आर्टिकल 40 रिलेटेड है विलेज पंचायत से। Article 41 right to work, to education and to public assistant in certain cases. कुछ केसेस में ये राइट टू वर्क देता है, एजुकेशन का राइट देता है और पब्लिक असिस्टेंट का। 43 रिलेटेड है लिविंग वेज से रिलेटेड है फॉर वर्कर्स, ठीक है। 44 यूनिफॉर्म सिविल कोड से रिलेटेड है और ये कहाँ है? गोवा के अंदर uniform civil code. 45 provision for early childhood care and free compulsory education to children below the age of 6 year. जो बच्चे 6 साल से नीचे के हैं उनको ये चाइल्डहुड केयर और फ्री कंपलसरी एजुकेशन देता है। Article 45।
Forty eight organisation of agriculture and animal husbandry, इसकी एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री की ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड है article forty eight. Forty eight A protection and improvement of environment, environment के प्रोटेक्शन से और इम्प्रूवमेंट से रिलेटेड है। And safeguarding of forest and wild life, और ये फॉरेस्ट फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ की भी प्रोटेक्शन से रिलेटेड है। Forty nine protection of monument, monument के प्रोटेक्शन से रिलेटेड है। And place and object of national importance, और वे प्लेस और वे ऑब्जेक्ट जो नेशनल नेशनल नेशन के लिए इम्पोर्टेंट है उन सबके प्रोटेक्शन से रिलेटेड है article forty nine. Article fifty separation of judiciary from executive, judiciary को एग्जीक्यूटिव से सेपरेट करता है article fifty. Fifty one promotion of international peace and security, ये इंटरनेशनल लेवल पे पीस और सिक्योरिटी को प्रमोट करता है। कौन सा आर्टिकल? आर्टिकल फिफ्टी वन। सारे ही आर्टिकल इंपॉर्टेंट है, इसमें वही चल रहे हैं जो इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल फिफ्टी वन ए ये फंडामेंटल ड्यूटी से रिलेटेड है। कितनी और? ट्वेल्व ड्यूटी है ना, फंडामेंटल ड्यूटी कितनी है? ट्वेल्व है। Fifty two president of India से रिलेटेड है। Fifty three article executive power of the union, union के एग्जीक्यूटिव पावर से रिलेटेड है। Article fifty four election of president, president के इलेक्शन से रिलेटेड है आर्टिकल फिफ्टी फोर। फिफ्टी फाइव में क्या है? Manner of election of president, किस तरीके से प्रेसिडेंट का इलेक्शन होगा वो किसमें है? आर्टिकल फिफ्टी फाइव में। Fifty seven eligibility of re election, re election की एलिजिबिलिटी को प्रोवाइड करता है article fifty seven. Article fifty eight qualification for election as president, president की क्वालिफिकेशन कि ये क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए तभी इलेक्शन लड़ सकता है, तो ये है आर्टिकल फिफ्टी एट में। क्या है? प्रेसिडेंट की क्वालिफिकेशन। आर्टिकल सिक्सटी रिलेटेड है oath and affirmation by president, president की अफर्मेशन और उसकी ओथ से रिलेटेड है article sixty. Sixty one procedure for impeachment of the president, president के इम्पीचमेंट से रिलेटेड है आर्टिकल सिक्सटी वन, इम्पोर्टेंट है। Sixty three the vice president of India, vice president का किसके कौन से आर्टिकल में बताया गया है? सिक्सटी थ्री में। Sixty four the vice president to be ex officio chairman of the council of state, इसमें कहा गया है जो वाइस प्रेसिडेंट होगा वो एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होगा काउंसिल ऑफ स्टेट का। ये किसमें कहा गया है? सिक्सटी फोर में। Election of vice president, vice president का इलेक्शन किसके अंदर है? आर्टिकल सिक्सटी सिक्स के अंदर है। Seventy discharge of president's function in other contingencies, ठीक है। सेवेंटी टू में क्या है? Power of president to grant pardons and to suspend, remit और commute sentence in certain cases. तो इसमें प्रेसिडेंट को ये वाला जो आर्टिकल है प्रेसिडेंट को ये पावर देता है कि वो किसी को भी मतलब पार्डन ग्रांट कर सकता है।
किसी की भी जो सज़ा है उसको कम भी कर सकता है कुछ केसेस में। Seventy four, council of ministers to aid and advise president. Council of minister से रिलेटेड है जो एडवाइस को करेगी किसको, प्रेसिडेंट को। तो ये किसमें है, आर्टिकल सेवेंटी फोर में। Seventy five other provision as to minister, minister से रिलेटेड प्रोविजन है सेवेंटी फाइव में। और सेवेंटी फाइव वन ये, ये रिलेटेड है prime minister shall be appointed by the president and other ministers shall be appointed by the president on the advice of prime minister. Seventy five one किससे रिलेटेड है, प्राइम मिनिस्टर से। और प्राइम मिनिस्टर को कौन अपॉइंट करता है, प्रेसिडेंट। और बाकी जो मिनिस्टर्स होते हैं उनको भी प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पे प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है। सेवेंटी सिक्स रिलेटेड है अटार्नी जनरल, इंडिया के अटार्नी जनरल किसमें है, सेवेंटी सिक्स के अंदर। Article seventy nine constitution of parliament, parliament से रिलेटेड है आर्टिकल सेवेंटी नाइन। और eighty composition of the council of state, ठीक है, राज्यसभा भी बोलते हैं इसको। Composition of council of state किस क्या बोलते हैं इसको, राज्यसभा भी बोलते हैं। और एट्टी के अंदर क्या है, composition of house of the people, Lok Sabha बोलते हैं इसको। ये एट्टी वन लोकसभा से रिलेटेड है, एट्टी राज्यसभा से रिलेटेड है, सेवेंटी वन नाइन पार्लियामेंट से रिलेटेड है। और eighty three duration of house of parliament, ठीक है, पार्लियामेंट के हाउस की ड्यूरेशन से रिलेटेड है eighty three. Eighty four qualification of membership of parliament, parliament की मेंबर की क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए उससे रिलेटेड है eighty four. Eighty five session of parliament, prorogation and dissolution, ये पार्लियामेंट के सेशन से रिलेटेड है एट्टी फाइव, उसके डिसोल्यूशन से भी रिलेटेड है और प्रोरोगेशन से भी। Eighty nine the chairman and deputy chairman of the council of state, council of state के चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन से रिलेटेड है आर्टिकल एट्टी नाइन। आर्टिकल नाइन्टी थ्री किससे रिलेटेड है, the speaker and deputy speaker of the house of people. Lok Sabha में जो स्पीकर हैं और डिप्टी स्पीकर हैं उनसे रिलेटेड है नाइन्टी थ्री, और राज्यसभा में जो चेयरमैन है और डिप्टी चेयरमैन है उससे रिलेटेड है eighty nine. Article hundred voting in house, power of house to act notwithstanding vacancy and quorum, ठीक है। हंड्रेड एट ये म-, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ये जॉइंट सीटिंग से रिलेटेड है वन जीरो एट, ठीक है। कौन सा आर्टिकल, आर्टिकल एक सौ आठ किससे रिलेटेड है, ये जॉइंट सीटिंग से। 109 किससे रिलेटेड है? Special procedure in respect of money bill. Money bill के बारे में स्पेशल प्रोसीजर होता है, उससे रिलेटेड है आर्टिकल 109। और डेफिनेशन किस में है मनी बिल की? ये है आर्टिकल 110 में, वन जीरो वन वन टेन, ठीक है, वन वन जीरो। और 111 में है असेंट टू बिल्स, बिल से रिलेटेड सहमति 111 आर्टिकल में है। और 112 आर्टिकल में क्या है? Annual financial statement, budget, budget से रिलेटेड है आर्टिकल 112, ठीक है। लेकिन इसको क्या बोलते हैं? बजट नहीं बोलते हैं इसको, कॉन्स्टिट्यूशन में क्या कहा गया है इसको? Annual financial statement. Article 114 related है एप्रोप्रिएशन बिल से। 116 vote on account, vote to credit and exceptional grounds, इनसे रिलेटेड है। Article 117 special provision as financial bill से रिलेटेड स्पेशल प्रोविजन है आर्टिकल 117 में। एक सौ वन ट्वेंटी टू में court not to inquire into proceeding of parliament, parliament की प्रोसीडिंग में कोर्ट इंक्वायर नहीं करेगा, तो इससे रिलेटेड है आर्टिकल 122। 123 power of president to promulgate ordinance during recess of parliament. Article 124 important है, ये सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड है, उसके स्टेब्लिशमेंट और कॉन्स्टिट्यूशन से। और आर्टिकल 129 supreme court to be a court of record, इसके अंदर कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट क्या होगा, एक कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड होगा। और 137 रिव्यू ऑफ जजमेंट और order by the supreme court, supreme court के द्वारा जो ऑर्डर दिए गए हैं उनके रिव्यू से रिलेटेड है आर्टिकल 137। Article 143 power of president to consult supreme court, supreme court से कंसल्ट करने की पावर देता है ये प्रेसिडेंट को। कौन सा article? Article 143, important article है ये भी। Comptroller and auditor general of India, CAG, CAG किसके अंदर है? आर्टिकल 148 में है। और गवर्नर ऑफ स्टेट, स्टेट के गवर्नर हैं 153 के अंदर। एग्जीक्यूटिव पावर ऑफ स्टेट ये 154 में है, स्टेट की एग्जीक्यूटिव पावर। और गवर्नर का अपॉइंटमेंट ये आर्टिकल 155 में है। तो ये वाला इम्पोर्टेंट हो गया क्योंकि अभी जो है कम से कम 13 स्टेट्स की न्यू गवर्नर बनाए गए हैं, ठीक है, न्यू गवर्नर अपॉइंट हुए हैं 13 स्टेट की। तो ये आर्टिकल इसलिए इम्पोर्टेंट हो गया है क्योंकि करंट में है ये। तो आर्टिकल 155 किससे रिलेटेड है? गवर्नर के अपॉइंटमेंट से रिलेटेड है। 161 power of governor to grant pardons E T C and to suspend, remit और commute sentence in certain cases. इसमें ये भी गवर्नर को पावर प्रोवाइड, प्रोवाइड करता है कि कुछ केसेस में भी जो सज़ा मिली है उसको पार्डन कर सकते हैं। तो ये किसमें है? 161 में।
163 council of ministers to aid and advise governor, governor की एडवाइस के लिए, उसकी हेल्प के लिए काउंसिल मिनिस्टर बनती है। आर्टिकल 63 में उसका वर्णन है। 164 other provisions as to ministers. 165 में क्या है? Advocate general of for the state, advocate state में होते हैं और अटार्नी जनरल होता है सेंटर में, वो किसमें है? 76 के अंदर। 167 duties of chief minister as respect the furnishing of information to the governor, chief minister की ड्यूटीज़ हैं आर्टिकल 167 में। 169 एबोलिशन और creation of legislative council in the state, legislative council से रिलेटेड है, उसके एबोलिशन और क्रिएशन के बारे में, तो यह है आर्टिकल 169, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। Article 174 session of the state legislature, prorogation और dissolution. Assent to bills article 200 है, और bills reserve for consideration of president ये है 201 में, जो प्रेसिडेंट की कंसिडरेशन के लिए बिल रिजर्व किए जाते हैं। Article 213 power of governor to promulgate ordinance during recess of legislature. 214 में क्या है? हाई कोर्ट है स्टेट के, और 124 में क्या था? सुप्रीम कोर्ट था। 215 high court to be court of record, ठीक है, इसमें कहा गया कि हाई कोर्ट क्या होगा? कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड होगा। 216 constitution of high court, high court के कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड है 216 article. 217 appointment and conditions of the office of a जज of a high court, high court के जज की अपॉइंटमेंट से रिलेटेड है आर्टिकल 217। 226 power of high court to issue certain writs, writs उसमें तो दिया गया था आर्टिकल 32 में, सुप्रीम कोर्ट को जो रिट दी गई है वे है आर्टिकल 32 में, और जो हाई कोर्ट को रिट प्रोवाइड की गई है वो आर्टिकल ट्वेंटी टू हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स में। 231 रिलेटेड है establishment of a common high court for two or more state, two or more state के लिए एक ही कॉमन हाई कोर्ट हो सकता है, और ये किस आर्टिकल में? आर्टिकल 231 में। 233 अपॉइंटमेंट ऑफ डिस्ट्रिक्ट जज के अपॉइंटमेंट से रिलेटेड है 233 आर्टिकल। 239 ही the provision contained in this article applicable to the union territory of Puducherry shall also apply to union territory of Jammu and Kashmir. इन्होंने कहा है कि जो पुडुचेरी, जो यूनियन टेरिटरी है पुडुचेरी की, उसमें जो प्रोविज़न है इस आर्टिकल के अंदर जो प्रोविज़न है वो जो जम्मू कश्मीर जो है वहाँ पे भी क्या होंगे, एप्लीकेबल होंगे, ठीक है। 239 A special provision with respect to Delhi, Delhi से रिलेटेड स्पेशल प्रोविज़न है 239 ए डबल ई में, ठीक है। तो ये भी इम्पोर्टेंट आर्टिकल है। 241 high court for union territories, union territories के हाई कोर्ट से रिलेटेड है 241। 243 ए ग्राम सभा से रिलेटेड है। 243 बी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पंचायत, ठीक है। 243 H powers to impose tax by the fund of the panchayat, tax की पावर देता है पंचायत को। 243 के इलेक्शन टू पंचायत, पंचायत के इलेक्शन से रिलेटेड है 243 के article. 243 Z article audit of account of municipalities. 243 Z A election of the municipalities और 243 जेड डी ये है कमेटी फॉर डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग, इससे रिलेटेड है। 243 जेड आई ये कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ से रिलेटेड है 243 Z I. 249 power of parliament to legislate with respect to a matter in the state list in the national interest. ये पार्लियामेंट को पावर देता है कि वो किसी भी जो स्टेट लिस्ट का सब्जेक्ट है उस पर क्या बना सकती है, रेस्पेक्ट बना सकती है अगर वो नेशनल इंटरेस्ट का हो, ठीक है। तो ये किसमें है, आर्टिकल 249 में। Article 253 legislation for giving effect to international agreements, ये किसमें है, इंटरनेशनल एग्रीमेंट से रिलेटेड, ये 253। 262 adjudication for dispute relating to waters of inter state rivers और रिवर्स वैली। ये जो इंटर स्टेट रिवर्स से रिलेटेड डिस्प्यूट्स हैं या इंटर स्टेट रिवर वैली से रिलेटेड डिस्प्यूट है उसके बारे में बताया गया है कि इसमें article two six two sixty two में, सॉरी, ठीक है, 262 ध्यान रखना है। और provision with respect to an inter state council से रिलेटेड है 263 articles. 266 consolidated consolidated fund and public account of India and of the state. Consolidated fund से रिलेटेड है कौन सा, ये है 266, इसको हिंदी में भारत की संचित निधि भी बोलते हैं, ठीक है। और 267 रिलेटेड है कंटिंजेंसी फंड, और इसको क्या बोलते हैं, आकस्मिकता निधि भी बोलते हैं इसको हिंदी में, कंटिंजेंसी फंड है 267 में, ठीक है। दोनों में कंफ्यूजन हो जाता है, ध्यान रखना है इसका भी। फाइनेंस कमीशन किस में है, आर्टिकल 280 में है।
Three hundred A person not to be deprived of property save by authority of law. ठीक है, जो लॉ के द्वारा जिसको अथॉरिटी दी गई है प्रॉपर्टी की, उसको तुम डिप्राइव नहीं कर सकते उसकी प्रॉपर्टी से। ये आर्टिकल थ्री हंड्रेड ए के अंदर कहा गया है। आर्टिकल थ्री हंड्रेड ट्वेल्व रिलेटेड है ऑल इंडिया सर्विस से। Three hundred fifteen public service commission for the union and for the state, ये पब्लिक सर्विस कमीशन से रिलेटेड है आर्टिकल थ्री फिफ्टीन। Three twenty three A administrative tribunal से रिलेटेड है। Three twenty three B tribunals for other matters, ठीक है, दूसरे मैटर पे जो ट्रिब्यूनल बनाई जाती है उनसे रिलेटेड है article three twenty three. Article three twenty four superintendence, direction and control of election to be vested in election commission. Article three twenty four किससे रिलेटेड है? इलेक्शन कमीशन से। Three twenty six elections to the Lok Sabha and to the legislative assembly of states to be on the basis of adult suffrage. इसमें बताया गया है कि जो लोकसभा के इलेक्शन है या लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शन है स्टेट के, तो वे किसके बेस पे होंगे? अडल्ट सफरेज के बेस पे होंगे। ये किसमें कहा गया? आर्टिकल थ्री ट्वेंटी सिक्स में। Article three thirty reservation seat for schedule caste, S C and S T in house of people. ठीक है, इसमें लोकसभा में एस सी एस टी के रिजर्वेशन से सीट से रिलेटेड है article three thirty. Three thirty one representation of Anglo Indian community in the Lok Sabha, अब इसको ख़त्म कर दिया गया है। Provision of repeal by the one hundred fourth constitutional amendment act two thousand nineteen. ठीक है, ये क्या हो गया? इस प्रोविजन को रिपील कर दिया गया है। ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट का नाम भी ध्यान रखना है, कौन सा है? ये वन हंड्रेड फोर्थ है, और सन भी ध्यान रखना है कब हुआ है, टू थाउजेंड नाइनटीन में। Three thirty two reservation of seats for schedule caste and schedule tribe in the legislative assembly of the state. State की लेजिस्लेटिव असेंबली में एससी और एसटी के लिए सीटों का रिजर्वेशन कौन से आर्टिकल में? थ्री थर्टी टू में। Three thirty three representation of the Anglo Indian community in the legislative assembly. ये स्टेट में जो लेजिस्लेटिव असेंबली थी उनमें एंग्लो इंडियन के रिप्रेजेंटेशन से रिलेटेड था, लेकिन अब ये भी क्या हो गया? रिपील हो गया। ये भी one hundred fourth C A constitution amendment act two thousand nineteen से ये भी क्या हो गया? रिपील हो गया, ख़त्म हो गया अब ये। Three thirty eight national commission for schedule caste, three thirty eight related है एस सी के नेशनल कमीशन से, और three thirty eight A national commission for S T, ठीक है। Three thirty eight B national commission for backward classes, तीनों का ध्यान रखना है। Three thirty eight S C के नेशनल कमीशन है का वर्णन है इसके अंदर। थ्री थर्टी एट ए में एस टी के नेशनल कमीशन का वर्णन है, और थ्री थर्टी एट बी में बैकवर्ड क्लासेस का नेशनल कमीशन है, ठीक है। थ्री फोर्टी थ्री ऑफिशियल लैंग्वेज से रिलेटेड है यूनियन की।
और एट प्रेजेंट कितनी लैंग्वेज है? ट्वेंटी टू कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। Three forty four commission and committee of parliament in official language, ठीक है, इसके ऑफिशियल लैंग्वेज पे पार्लियामेंट की कमेटी और कमीशन से रिलेटेड है three forty four. Three fifty A facility for instruction in mother tongue at primary stage, primary stage पे मदर टंग के इंस्ट्रक्शन से रिलेटेड है three fifty A. Three fifty B special officer for linguistic minorities, linguistic minorities के लिए स्पेशल ऑफिसर का प्रोविजन है किसमें? थ्री फिफ्टी बी आर्टिकल में। Three fifty one directive for development of the Hindi language. Three fifty two proclamation of emergency, emergency emergency किसके अंदर है? नेशनल इमरजेंसी, ये है आर्टिकल थ्री फिफ्टी टू में। और थ्री फिफ्टी सिक्स के अंदर है provision in case of failure constitutional machinery is state, अगर स्टेट में कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी फेल हो जाती है तो आर्टिकल थ्री फिफ्टी सिक्स आ जाता है ना। और three fifty eight suspension of provisions of article nineteen during emergency, emergency के दौरान आर्टिकल नाइनटीन सस्पेंस हो जाता है तो उससे रिलेटेड है article three fifty eight. Three fifty nine suspension of enforcement of the fundamental right during emergency, emergency के दौरान फंडामेंटल राइट क्या हो जाते हैं? सस्पेंड हो जाते हैं, तो इससे रिलेटेड है article three fifty nine. Three sixty financial emergency से रिलेटेड है। Three sixty five effect of failure to comply with to give effect to direction given by the union. Three sixty eight power of parliament to amend the constitution procedure therefore, constitution के अमेंडमेंट से रिलेटेड है article three sixty eight. Three seventy temporary provision with respect to the state of Jammu Kashmir, ये जम्मू कश्मीर से रिलेटेड था आर्टिकल थ्री सेवेंटी, लेकिन अब ये क्या हो गया है? Declare inoperative through a presidential notification on six August nineteen two thousand nineteen. अब ये क्या कर दिया है? इन ऑपरेटिव कर दिया, ठीक है। Three seventy one special provision with respect to the state of Maharashtra and Gujarat, ये महाराष्ट्र और गुजरात के कोई स्पेशल प्रोविजन दिए गए हैं किसके अंदर? थ्री सेवेंटी वन के अंदर। तो ये तो थी कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, इनका हमने।